और अब जो है प्राउड टू बी इंडियन के नाम से इन्होंने अपनी आईडी बनाई हुई है। jio financial services में खरीदारी करना चाह रहे हैं। जियो फाइनेंशियल में सर काफ़ी कुछ गतिविधियां होती हुई दिखाई दी हैं, अभी क्या करना चाहिए? क्या फ्रेश एंट्री के लिए सही जगह है ये? आज दो सवा दो परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली है, आ, लेकिन खबरें काफ़ी ज़्यादा हैं। हालांकि अभी तक स्पष्टता नहीं आई है कंपनी के कामकाज को लेकर के, लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा एक्शन देखने को मिला है, कई जगहों पे टाई अप हो रहे हैं। कैसा लग रहा है आपको करंट लेवल पे जियो फाइनेंशियल?
विपुल जी, मैं सोच ही रहा था कि आपने जियो फाइनेंशियल पे अभी तक हमारे किस, किसी मित्र ने सवाल नहीं पूछा, तो मैं सोच रहा था शायद लास्ट तक नहीं पूछेगा तो एक अपडेट दे के जाऊंगा, लेकिन पूछ लिया, आपका धन्यवाद। और विपुल जी वैसे भी इशारों को समझ लेते हैं, इसलिए बड़ा डर लगता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस समय जियो फाइनेंशियल का जो प्यार है वो रेड कलर से थोड़ा ज्यादा है और तीन सौ पच्चीस के आसपास के लेवल तक जाता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन ये है कि एंट्री के हिसाब से देखें तो वही पच्चीस और पच्चीस परसेंट का एंट्री बनता है, तो तीन सौ पच्चीस और तीस के आसपास आता है, तो थोड़ी खरीदारी कर लीजिए, कोई रिस्क नहीं है। और आ, जो जिन लोगों ने ऊपर खरीद रखा है वो सोच रहे होंगे मैं नीचे क्यों नहीं ले रहा हूं। अगर आपको एवरेज करना है तो भी आपके पास एवरेज का मौका है, डरने की जरूरत नहीं है। अभी गिरावट का ट्रेंड है, लेकिन ये गिरावट ज्यादा दिन तक रहेगी नहीं, लॉन्ग टर्म पे ये स्टॉक अच्छा है।
जी, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है सर। अब दो तीन।